नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आप रोज़ हमें याद करते हो और हम आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेके आने की कोशिश करते हैं ताकि आपको और जल्दी रिजल्ट मिल जाए। जिनके काम रुके हुए हैं या घर में बहुत ज़्यादा तकलीफ है, घर में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, तो दोस्तों आप उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो आज हम आपको कुछ नई नई बातें बताएंगे, कुछ नया उपाय सिखाएंगे जो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। अक्सर हम देखते हैं और कहते हैं कि कोई चीज़ को बांटने से और बढ़ती है, तो हम आपको वशीकरण की विधि बताते हैं। अक्सर हम चाहते हैं कि आपके घर में भी सुख शांति और आपका कोई भी रूठा हुआ मान जाए, तो आज हम वशीकरण की आपको बहुत ही आसान और सरल विधि बताएंगे ताकि कोई इंसान या व्यक्ति आपसे रूठा हुआ ना रहे। दोस्तों, क्या आपको पता है कि काजल से भी वशीकरण किया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, घर में मिलने वाले काजल से भी आप वशीकरण कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके घर में क्लेश रहता है या निगेटिविटी है या फिर आप किसी को वश में करना चाहते हैं तो आप ये विधि जरूर करें। तो दोस्तों, इस कार्य को करने के लिए आपको सिर्फ काजल लेना है जो कि अक्सर घर में रखा होता है या फिर आप मार्केट से जाकर ले आए, और आपने एक कोरा कागज लेना है। उसके बाद अपने उस कागज पर अपना नाम और फिर प्लस का निशान बनाकर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने लिखा है राजेश प्लस निशा, और उसको उल्टा करके हमें मंत्र लिखना है। मंत्र होगा ओम वशीकरणाय नमः। ये मंत्र लिखने के बाद आपने उस कागज को मोड़कर एक पर्ची बना लेनी है और उसके बाद उसे अपने दाएं हाथ में लेकर एक बार फिर से ग्यारह बार उस मंत्र का उच्चारण करना है। और फिर उसके बाद आपने इसे घर पर किसी भी कटोरी के अंदर इस पर्ची को जला देना है। और यकीन मानिए, इस टोटके के एक घंटे के अंदर वो इंसान जिसका अपने पर्ची पर नाम लिखा था वो आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बात मानने लग जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसा ही हो तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल करके गुरु माता जी से अपने नाम के अनुसार, अपनी राशि के अनुसार अपना मंत्र ले सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप किसी कारणवश आप ये कार्य नहीं कर सकते या आपके साथ कोई ऐसी समस्या है जिससे आप परेशान हैं तो उसका भी आप समाधान स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल करके कर सकते हैं। तो दोस्तों, देर ना करें, जल्द से जल्द हमें कॉल करें। जय माता दी।